हमने लास्ट क्लास में, पहले ईमानदारी से बताना, हमने जो क्वेश्चन किया था, ये चैप्टर तो वैसे आसान है और मुझे इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना। इसका मैंने आपको बैलेंस शीट बनाने को दिया था, बैलेंस शीट बनाया कितने बच्चों ने, ईमानदारी से बताओ कितने स्टूडेंट ने बैलेंस शीट बना लिया? इंटरनल असाइनमेंट आ गया, बिल्कुल कुशल आ गया है, उसको एक बार मैं देखूंगा। आ, एक बार क्वेश्चंस मेरे पास किसी बच्चे का लेके फिर मैं सारा चेक करके, आप चिंता मत करो, मैं पूरी नकल करवाऊंगा आपको इंटरनल असाइनमेंट में। चलिए इसका बैलेंस शीट बताइए, सभी बच्चों का आ गया बैलेंस शीट, मैच हो गया है नहीं हुआ? क्योंकि हमने पहले फाइनल अकाउंट कर लिया है, तो कई बार ऐसा हो सकता है कि आ, मैं अजम्पशन ले लूँ कि भैया आपने बैलेंस शीट कर लिया और आप बोलो सर हुआ ही नहीं, आपने कराया ही नहीं, तो वो चीज़ें हैं। अगर नहीं हुआ तो मैं बैलेंस शीट अभी भी करा सकता हूँ, और अगर हो गया है, मैं रफली बैलेंस शीट इसके साइड में बना रहा हूँ एक कॉलम क्रिएट करके, आपको सेम रहेगा, बैलेंस शीट के पैटर्न में कोई बदलाव नहीं होने वाला। फिर भी मैं एक बैलेंस शीट रफली, रफली का मतलब कैसे, मेरे लिए ये काम थोड़ा सा आसान हो जाता है क्योंकि अमाउंट तो यही रहना है सब कुछ, है ना, बस अमाउंट में बदलाव होगा। तो मैं नोट्स नहीं बना रहा, अब नोट्स तो आपको आना चाहिए, जिन बच्चों को नहीं आ रहा नोट्स तो वो भी चिंता ना करें, पहले फाइनल अकाउंट आपको देखना है और फाइनल अकाउंट देखने के बाद फिर आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। बाकी मैं बैलेंस शीट बनाता जाता हूँ। सबसे पहले आ जाते हैं सर, ये क्वेश्चन स्टार्ट हुआ था पीछे से, चलो इतने पीछे से, तो सबसे पहले इक्विटी शेयर कैपिटल की बात करें तो एक लाख अस्सी हजार है साहब, इक्विटी शेयर कैपिटल एक लाख अस्सी हजार, तो जो यहाँ पे शेयर कैपिटल छह लाख दिख रहा है उसकी जगह पे आपको लिखना है एक लाख अस्सी हजार। मैं ऐसे कर देता हूँ, ओके, आप कमेंट में बता दीजिएगा कि समझ में आ जाएगा। पूरी चीजें तो ऐसे ही बननी है, बस उसके आगे आपको अमाउंट लिखना है। तो इसमें ये कि ये खास बात है कि यही बैलेंस शीट उतारना है। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल क्या हुआ था देख लेते हैं सर। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के साथ क्या हुआ था, उन्होंने डिबेंचर ले लिया था, ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर, कितने का, एक बीस का, ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर एक बीस का। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी में, इसकी जगह पे आ जाएगा हमारा twelve percent debenture, twelve percent debenture एक लाख बीस हजार, ठीक है। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो यहाँ दे रखा है वो प्रेफरेंस शेयर जीरो हो जाएगा, होगा ही नहीं कुछ भी। चलिए आ जाइए सर, आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए। कई बार ऐसा लगता है किसी और क्वेश्चन पे तो नहीं पहुंच गया, यही है। इंटरेस्ट की बात करें तो इंटरेस्ट में कुछ भी नहीं जाएगा क्योंकि बैंक से पेमेंट हो गया। दूसरा इंटरेस्ट भी कुछ नहीं जाएगा, बैंक में पेमेंट हो गया, ठीक है। और डिबेंचर का क्या किया था हमने, इस डिबेंचर का कुछ किया ग्यारह परसेंट इंटरेस्ट का था, तो यहाँ पे देखो इंटरेस्ट है, ये भी आपका जीरो हो जाना है, ये इंटरेस्ट भी जीरो हो जाना है क्योंकि हमने इसको पेमेंट किया, पेमेंट के टाइम देख लेंगे। क्रेडिटर के अंदर देखिए क्या किया, हम देख लेते हैं। क्रेडिटर ये रहा आपके पास, और क्रेडिटर के अंदर हमने एंट्री कहाँ पास की थी, पीछे पास की थी I guess, पहले सही से देख लें भैया। क्रेडिटर टू रिकंस्ट्रक्शन चला गया था, बाकी क्रेडिटर बच गए थे, यानी हमारे पास क्रेडिटर था एक लाख छियासठ हजार, जहां तक मुझे याद है एक लाख छियासठ हजार के क्रेडिटर में से माइनस हो जाएगा छत्तीस पाँच सौ बीस, छत्तीस पाँच सौ बीस, तो क्रेडिटर एक उनतीस चार सौ अस्सी का बच जाएगा। तो मैं यहाँ पे साइड में बैलेंस शीट ले लेता हूँ और यहाँ पे लिख लेता हूँ क्रेडिटर के आगे, क्रेडिटर के आगे एक उनतीस चार सौ अस्सी, एक उनतीस चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी, एक उनतीस चार सौ अस्सी, ठीक है। अब क्रेडिटर के बाद बात करते हैं सर और क्या है, और क्रेडिटर आ गया, हमने इंटरेस्ट भी ले लिया, बैंक टू रिकंस्ट्रक्शन, स्टॉक की बात करते हैं। स्टॉक कितने का कम हुआ था सर? स्टॉक कम हुआ था बयालीस हजार का। तो स्टॉक देख लेते हैं कितने का था हमारा स्टॉक। यहाँ पे इन्वेंट्री था हमारा दो दस का, दो दस का माइनस ट्वेंटी परसेंट, एक अड़सठ, एक अड़सठ, एक अड़सठ, ये रहा स्टॉक। ये वाला स्टॉक नहीं आएगा, अब यहाँ पे आएगा एक लाख अड़सठ हजार, करेक्ट है। एक बार फटाफट पीछे से ज़्यादा जाना आना बंद हो जाए मेरा ये जनरल एंट्री। चलो ये तो ख़त्म हो गई बात। अब आ जाओ इधर, इधर तो कुछ नहीं है, अब इधर जनरल एंट्री है, साथ साथ कर लेंगे। अब गुडविल हमारा जो यहाँ पे दे रखा है वो क्या हो जाएगा सर? गुडविल हो जाएगा हमारा यहाँ पे लैंड एंड बिल्डिंग कितने का हो गया? लैंड एंड बिल्डिंग हमारा घट गया तीस हज़ार से, यानी पहले कितने का था तीन लाख, तो दो सत्तर। और प्लांट एंड मशीनरी कितने से घट गया हमारा, तो दो लाख पंद्रह हज़ार इंटू टेन परसेंट, एक तिरानवे पाँच सौ। इसके बाद इंटेंजिबल एसेट्स आपका जीरो हो जाना है, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट यही रहना है आपका। इसका रिजर्व एंड सरप्लस की तो बाद में बात करेंगे। इलेवन परसेंट डिबेंचर का कुछ हुआ ही नहीं, इलेवन फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट पे इंटरेस्ट की बात कर रहा था, बाकी डिबेंचर पे कोई फर्क नहीं पड़ा, तो डिबेंचर ये चार लाख ही आ जाएगा, ठीक है। और अनसिक्योर्ड लोन दो साठ ही आ जाएगा, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ा। रिजर्व एंड सरप्लस डेफिनेटली फर्क पड़ेगा, ये जीरो हो गया था हमारा, ठीक है। और इसके साथ साथ यहाँ पे और भी काम हुआ था, हमारा कैपिटल रिजर्व निकल गया था, that is हमारा कितने का कैपिटल रिजर्व कितने का निकला था, तो यहाँ पे हमारा ना मात्र दो हज़ार रुपये आ जाएगा। ये तो जीरो हो गया, ये दो हज़ार आ जाएगा। और दो हज़ार सर किस नाम से आएगा, that is यहाँ कैपिटल रिजर्व से आ जाएगा। चेक करते जाते हैं, जाते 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 ठीक हो गया, ये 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 ये। अब ट्रेड रिसीवेबल डेटर के ऊपर भी कुछ था क्या? हाँ, डेटर तैंतीस हज़ार रुपये से कम हो जाएगा, तो तीन लाख दस हज़ार माइनस तैंतीस हज़ार, तो ये दो लाख सतहत्तर हजार हो जाएगा। अब देखो जिस बच्चे ने ईमानदारी से करा होगा उसको लगेगा सर टाइम पास कर रहे हो आप तो, और जिस बच्चे ने नहीं करा होगा बोलेगा पता नहीं कैसे कैसे हो रहा है ये। तो पैंतालीस हजार रुपये में से अब पहले एडलेस माइनस कर लेते हैं पैसे को। तो हमने पेमेंट किया है सोलह आठ सौ बीस का, सोलह आठ सौ बीस, और ऊपर लिख देता हूँ माइनस, और क्या क्या पेड किया है, और एक पेड हमारे बैंक में सोलह आठ सौ रुपये आए भी हैं, और बाईस और अठारह पेमेंट किए हैं, ठीक है। सोलह आठ सौ आए भी हैं प्लस सोलह आठ सौ आठ सौ बीस आए थे, और बाईस माइनस और माइनस अठारह है ना। चेक करना आपके पास जनरल एंट्री, तो इसका एक बना देता हूँ मैं, पैंतालीस हजार सोलह आठ सौ बीस माइनस में, ये सोलह आठ सौ बीस माइनस भी और प्लस भी है, ये भी सोलह आठ सौ बीस ही था, क्या बात है। नहीं कुछ तो अमाउंट एकदम एग्जैक्ट सेम कैसे आ गया, सोलह आठ सौ है, आठ सौ बीस बोल रहे हो तभी को। हाँ तो भैया मैंने सोलह आठ सौ बीस प्लस वाला की बात कर रहा हूँ मैं, प्लस वाला तो सोलह आठ सौ ही है स्टॉक का, तभी को एकदम सेम कैसे आ गया। पैंतालीस हजार सोलह आठ सौ माइनस सोलह आठ सौ बीस और माइनस बाईस हज़ार माइनस अठारह हज़ार। शुक्र है नेगेटिव में नहीं गया, हो सकता था ये नेगेटिव चला जाता, नेगेटिव जाने का मतलब क्या होता, आपको ओवरड्राफ्ट लेना पड़ता इसको। और भैया अदर प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस को भी हमने क्या कर दिया है, जीरो। सब कुछ कर लिया, फटाफट से खटाखट टोटल करना है बस। एक अस्सी, दो हज़ार, चार लाख, दो साठ, एक बीस, एक उनतीस, चार सौ अस्सी, ये आ गया दस, वन जीरो नाइन। चेक करो यही आ रहा है या कुछ और आ रहा है, यही आ रहा है, बुक में चेक कर लो, ठीक है। नीचे कुछ गड़बड़ होगी क्या, दो सतहत्तर, हाँ टू सेवेंटी, एक लाख तीन हजार का फर्क क्यों आ रहा है, कुछ छोड़ दिया क्या हमने, नहीं लिखा है। अच्छा वो एप्रिसिएशन था क्या कुछ, अच्छा मैंने डेप्रिसिएशन लगा दिया।
तो ये तीन तीस आ जाएगा और ये आ जाएगा दो छत्तीस प्लस तीन तीस पिछहत्तर हजार वन सिक्सटी। ठीक है, ठीक है, वो हो जाएगा। ठीक है, अब ध्यान रखिएगा हमने ये करा है, लेकिन जहां जहां पे हमारे माइनस प्लस, जैसे इसमें माइनस प्लस हुआ है, ध्यान देना, समझना बात को, इसमें माइनस प्लस किया इसके नोट बन जाएंगे, इसमें माइनस प्लस हुआ इसके नोट बन जाएंगे, इसको एज it is रख दिया है तो नो नीड टू नोट्स की जरूरत नहीं है। तो जिसमें हम कुछ भी एडजस्टमेंट लगा के माइनस प्लस कर रहे हैं उसका सेपरेट नोट बना लीजिएगा, और जिसके अंदर कुछ नहीं करा उसको एज it is लिख दीजिएगा। ये सिंपल बैलेंस शीट है। तो मैं तो कहना चाहूंगा कि बस फाइनल अकाउंट का जिसने बैलेंस शीट सीख लिया, आगे आने वाले चैप्टर्स के जितने भी बैलेंस शीट है आपको पुरानी बैलेंस शीट में बस कुछ डिजिट ऐड वैड करके एक बनाना होता है। फाइनल अकाउंट का तो रॉ बैलेंस शीट बनाना पड़ता है, हमें तो डेटा बिखेर के दे देता है, सब डेटा को हमें जोड़ना पड़ता है। तो वैसी वाली बैलेंस शीट मत समझिएगा, सिर्फ फाइनल अकाउंट में वैसी लेंदी बैलेंस शीट है, और किसी भी चैप्टर में बैलेंस शीट आ जाता है, जितने भी आने वाले चैप्टर है उन सब में ऐसा ही रहेगा, आपको साइड में बनाना होगा। आपने बोनस भी शेयर किया, उसमें भी हमने एक आध बैलेंस शीट या बाय बैक में देखा था, तो वो भी सिंपल था, पहले से दे रखा था, बस वहीं पे एड लेस हमें करना पड़ा। फिक्स एसेट बदलेगा, ठीक है सर, ठीक है, तीन तास बच्चों ने बता दिया था, मैंने ध्यान नहीं दिया। चलिए अब आगे सवाल पे आ जाए हम। ये सवाल करें, भारी सवाल लग रहा है, हाँ क्या बनाना पड़ेगा? बैलेंस शीट क्यों बोला कहाँ है, प्रिपेयर बैलेंस शीट, हाँ इसमें बनाना पड़ेगा। बताओ ये सवाल करें, चलो यही करते हैं, जो हाथ में आ जाए वही करते हैं। या इससे मुश्किल और देख लें, पहले यही कर, वैसे ये वाला ज़्यादा मुश्किल लग रहा है मुझे, नहीं चलो ये भी करते हैं, सब कुछ सीखना ही है। अब देखो इस ऐसे क्वेश्चन में क्या होता है कि आपको पुरानी बैलेंस शीट नहीं गिवन होती, तो आप ना एक रफ बैलेंस शीट बना लेते हो, टेंटेटिव वाली, मेमोरेंडम बैलेंस शीट जिसको बोलते हैं कि रफ बैलेंस शीट। और जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं तो उसमें एसेट साइड में कमी आ रही होती है। जब भी एसेट साइड में कमी आ रही होती है तो उस केस के अंदर हमारा होता क्या है, जनरली एसेट्स में कम आ रहा है तो उसको प्रॉफिट एंड लॉस से मैच कर देते हैं। अभी मैं बना के दिखाऊंगा, आप देखिएगा, ठीक है। इस पेज पे सिर्फ मैं पुरानी एक बैलेंस शीट, पहले क्वेश्चंस पढ़ लेते हैं। और वैसे बैलेंस शीट की जरूरत क्यों पड़ रही है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि एग्जैक्ट डेटा क्या है, तभी तो आप बैलेंस शीट बना पाओगे, क्योंकि बैलेंस शीट कभी मैच ही नहीं होगा जो ये बुक वाले देंगे ऐसे केस में। तो मैं एक देखिए following balance appear in the books Anmol, ठीक है। आपके पास इक्विटी शेयर दे दिया इसने अस्सी रुपए पेड अप है, प्रेफरेंस शेयर दे दिया सौ रुपए पेड अप है, डिबेंचर दे दिया सौ रुपए का, फिर से दो डिबेंचर दे दिए तो दो डिबेंचर क्यों, रेट अलग है तो भैया दो ही डिबेंचर होगा। Outstanding interest above debenture one year दे दिया, अड़तालीस हजार रिस्पेक्टिवली सन्ड्री क्रेडिट दूसरे पे दे दिया, ठीक है, एंड अड़तालीस हजार सन्ड्री क्रेडिटर, बैंक ओवरड्राफ्ट दे दिया, गुडविल दे दिया, लैंड दे दिया, बिल्डिंग दे दिया, प्लांट एंड मशीनरी दे दिया, कंप्यूटर दे दिया, स्टॉक दे दिया, डेटर दे दिया। The company has suffered heavy losses, but losses तो दिया ही नहीं, बोला कंपनी लॉस बियर कर रहा है तो लॉस तो दिया नहीं, तो लॉस हमें निकालना पड़ता है ऐसे सिचुएशन में, ठीक है। हर किसी को क्वेश्चन विजुअल होना चाहिए। अब ब्लर है, ब्लर शो हो रहा है, एक बार देखना आप, क्लियर है, चलो क्लियर हो गया, thank God. Sir previous class दोबारा से ब्रीफ दे दो, अभी इसको करने के बाद पूरा ही ब्रीफ दे देंगे एक बार, ठीक है, क्लियर है सर, ओके। चलिए अब आगे आ जाते हैं। आगे कहता है hence the following scheme reconstruction regard the share holder sanction by the court. कहता है कि भैया कोर्ट वालों ने ये स्कीम करा, तो आप समझ रहे हैं बात, इसके बाद उसके जो ऊपर वाले बात थी इसके ऊपर वो सारा एडजस्टमेंट है, समझ गए बात क्या कहना चाहता है। तो यहाँ पे एक हमें बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा, तो मान के चलो अच्छा क्वेश्चन है, इसके अंदर मेहनत ज्यादा हो गई। क्वेश्चन में कहता है prepare balance sheet after reconstruction, pass necessary journal entry above scheme of reconstruction in the books of Anmol. यानी यहाँ रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बनाने को नहीं बोला गया, सिर्फ जर्नल एंट्री करो और बैलेंस शीट बना लो। तो यहाँ पे देख लेते हैं सर, सबसे पहले हम लिख लेते हैं इक्विटी शेयर कैपिटल। मैं रफली लिखूंगा क्योंकि ये वाले बैलेंस शीट होता है ना जो हम पहले बना रहे हैं, इसके बाद भी एक बैलेंस शीट बनेगा। इस वाले बैलेंस शीट को बोलेंगे मेमोरेंडम, इस बैलेंस शीट को बोलते हैं मेमोरेंडम बैलेंस शीट। ये साइड हो गया लाइबिलिटी और ये एसेट्स, और that is a working note part. ये आपके आंसर का पार्ट तो है लेकिन ये वर्किंग नोट में कंसीडर किया जाएगा। सर इक्विटी शेयर कितने, अस्सी रुपए पेड अप है, तो एक लाख इंटू में सौ, सॉरी अस्सी करोगे ना, दस हजार इंटू में अस्सी तो आठ लाख। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पचास इंटू में सौ, पांच लाख। इसके बाद डिबेंचर तेरह परसेंट डिबेंचर बताइए कितना है, चार लाख, बताते जाइएगा। इसके बाद बारह परसेंट डिबेंचर कितना है, चार लाख। इसके बाद आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट बावन हजार, पहले वाले पे बावन, और आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कितने, कितने, फोर्टी एट थाउजेंड। इसके बाद आ जाते हैं और कुछ लाइबिलिटी क्रेडिटर, Four lakh, bank overdraft BOD एक लाख, गुडविल दो लाख एसेट्स में, लैंड तीन lakh, building building seven lakh, plant and machinery चार लाख, कंप्यूटर दो लाख, स्टॉक तीन लाख, डेटर एक लाख। बस अब आप क्या पाएंगे, दोनों साइड मैच ही नहीं होगा, आपका बैलेंस इधर निकलेगा, बैलेंस किधर निकल जाएगा, इधर। एक बार फिर भी मैं टोटल करके दिखा देता हूँ, दोनों साइड मैच नहीं होगा और इधर ही डिफरेंस निकलेगा, इधर नहीं निकलेगा। कुछ बच्चे के मन में ख्याल आ रहा हो सर इधर आ गया तो क्या लिखेंगे, नहीं आएगा भाई, इधर नहीं आएगा, जब भी डिफरेंस आएगा इधर ही आएगा। इधर एक ही शर्त पे आ सकता है, कैपिटल ना दे। आठ लाख, पाँच लाख, चार लाख, चार लाख, बावन हजार, अड़तालीस हजार, चार लाख, एक लाख, ये सत्ताईस लाख आ गया। आप भी एक बार टोटल करिएगा, ठीक है। इधर ही लिखा सत्ताईस लाख। अगर मैं यहाँ पे डिफरेंस देखूँ, दो लाख, तीन लाख, सात लाख, चार लाख, दो लाख, तीन लाख, एक लाख, पाँच लाख आ रहा है। तो इसको हम कर देंगे सरप्लस या लॉस लिख दूं मैं इसको ना, इसको लॉस लिख दूं, लॉस, और ये आ गया पाँच लाख रुपए। ये बैलेंसिंग फिगर निकला है, बस मैं इतना ये लिख देता हूँ। तो आप देखो यहाँ पे क्वेश्चंस करने के लिए भी अभी हमने क्वेश्चंस को बनाया है, अभी सॉल्यूशन स्टार्ट नहीं हुआ, that is हमने एक क्वेश्चंस को तैयार कर लिया है, ठीक है ना। तो एक तो ये तरीका हो गया। अब इसके बाद हम इसके ऊपर बारी-बारी एडजस्टमेंट पढ़ते जाएंगे और एडजस्टमेंट पढ़ने के बाद हम क्या करेंगे, एक एक करके उसका ट्रीटमेंट जो भी बोलेगा वो हम करते जाएंगे। समझ में आया क्या है क्वेश्चंस का लॉजिक? सर कितने समय हो गया क्लास? क्लास छः पाँच सात पे स्टार्ट हो गया था, दो सौ इक्कीस, बाईस लाख एसेट साइड। अच्छा हाँ, बाईस और सात पच्चीस हो गया, ठीक है। चलिए हम अगले पेज पे आ जाते हैं, अगले पेज पे आ जाते हैं। चलो सर, तो अगले पेज पे मैं पीछे वाला पेज बैलेंस शीट के लिए इस्तेमाल करूंगा और इस वाले पेज पे मैं जर्नल एंट्री के लिए इस्तेमाल करने वाला हूं, तो इसलिए मैं इसको हटा देता हूं आपके लिए। एक जर्नल एंट्री, और मैं कई बार जर्नल एंट्री को करते समय पे क्या करता हूं मैं कि बीइंग नहीं लिखता। आप ये गलती बिल्कुल मत करिएगा एग्जाम में। अगर कोई बच्चा कहता है सर अगर बीइंग लिख के आए और हमारा क्वेश्चंस गलत हो जाए तो नंबर मिलेगा, तो जवाब नहीं मिलेगा। लेकिन अगर क्वेश्चन सही है और बीइंग नहीं लिख के आओगे तो नंबर उसके जरूर एग्जामिनर काट सकता है। तो बीइंग लिखिए, चाहे आप रफली लिखिए लेकिन लिखिए, क्योंकि आप जब कोई काम नहीं करते तो दिख जाता है, जब दिख जाता है तो एग्जामिनर को मौका मिल जाता है इसके नंबर काटने का। भले ही आपने बीइंग गलत लिख दिया है, एग्जामिनर चेक नहीं करेगा उसको, लेकिन अगर आपने बीइंग लिखा ही नहीं है, वहां पे नरेशन लिखा ही नहीं, एग्जामिनर उसको चेक कर लेगा क्यों नहीं लिखा भाई तूने। अगर आपने नरेशन लिखा है तो किसी के पास इतना टाइम नहीं है आपके नरेशन को बैठ के पढ़ने वाला है, लेकिन नहीं लिखोगे तो अपेरेंटली दिख जाएगा कि बच्चे ने नरेशन नहीं लिखा, नंबर काट लो। तो इस चीज का ध्यान रखना, फॉर्मेटिंग स्पेशल ध्यान रखना। आपका जहां नीट एंड क्लीन फॉर्मेट होता है, सारी चीजें बहुत अच्छी होती है, तो एग्जामिनर का वहां पे हाथ थोड़ा सा मार्क्स देने में खुल जाता है। और आपने इतना पजल करके इतना गंदा गंदा लिखा है जिसमें एग्जामिनर को सही चीज को भी समझने में समय लगा रहा है, जो आपने सही लिखा है, तो एग्जामिनर बोलता है यार हटा इसको, जो मिल रहे हैं बा-, 20-22 नंबर देके पास हो रहा है हो रहा है, नहीं हो रहा हमें क्या पता, अगली बार दे देगा। क्योंकि यहाँ पे ये प्रोविजन नहीं है ना, सबसे बड़ी टेंशन ये है कि बच्चा फेल हो जाएगा, यहाँ पे फेल होने वाला प्रोविजन नहीं है, जिसकी वजह से बच्चों को मार्क्स अच्छे नहीं दिए जाते, मेरा ये मानना है। क्योंकि फेल हो गए नहीं, बच-, पता है इसका साल खराब नहीं होगा, अगली बार चले जाएगा, लेकिन बच्चों को एक पूरे मान के चलो एक सब्जेक्ट को पूरा दोबारा पढ़ना पड़ेगा, एक आपका पूरा लाइफ एक तरीके से मान के चलो जो चीजें हम छोड़ देते हैं। अगर मैं अभी आपको बोलूं आपने ट्वेल्थ पास कर लिया, अगर मैं सेमेस्टर 1 की भी बोलूं ना कि आप फाइनेंशियल अकाउंट पढ़ लो, आप नहीं पढ़ोगे, मन ही नहीं करेगा आपका पढ़ने का किसी कंडीशन में। तो ये हालत हो जाती है ई आर आने के बाद। मेरे पास आई थी नोटिफिकेशन, आज नोटिफिकेशन नहीं आई, आप सब यही बातें करते रहते हो। चलिए, कहता है the existing equity share holder 20 share in cash make their share fully paid up. मैंने बोला इक्विटी शेयर होल्डर इधर आ, हम रिकंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, पहले तो तू 20 रुपए बाकी है बोला मेरे को, तो 20 रुपए बाकी है तो ले आएंगे तो बैंक में पैसा आ जाएगा। To final call, sorry final call क्यों कर रहा हूं, share capital, equity share capital, ये बैंक में पैसा आ गया, ठीक है। अब बच्चों के मन में सवाल आएगा सर कंपनी डूब रही है, वो घर से पैसा क्यों लाएगा? लाना पड़ता है लीगली, अगर आपने पैसे नहीं दिए ना तो वो आपके घर के, आपकी लाइबिलिटी लिमिटेड होती है। कंपनी की डेफिनेशन में पढ़ोगे तो आपकी लाइबिलिटी 10 रुपए, यानी अगर 100 रुपए का शेयर था तो आपकी लाइबिलिटी 100 रुपए तो थी ही थी, आप उससे बच नहीं सकते। अगर कंपनी ने 80 मांगे थे तो 20 रुपए आपको देने पड़ेंगे, नहीं तो कंपनी के पास राइट्स है आपके पर्सनल एसेट्स को ऑक्शन करके बेच के वो 20 रुपए रिकवर कर सकता है। ये ध्यान रखना। आप सोचोगे अरे मैंने शेयर लिया था, मैंने नहीं दिया कंपनी को, छोड़, नहीं, कंपनी आपके राइट्स है कि वो रिकवर कर सकता है, ठीक है।
तान्या कहना है सर कोर्स पहले से प्री रिकॉर्डेड मैंने कुछ चैप्टर्स बताए हैं आपको, देख लेना चाहिए, वो जल्दी जल्दी हो जाएगा आपका। बाकी मैं तो देखो अब कोशिश बहुत ज्यादा कर रहा हूँ क्योंकि मैं क्या बोलूँ अब आपको। हाँ एफएम जो अगला सेमेस्टर आएगा ना वो इतना आराम से जाएगा ना, हफ्ते में दो क्लास भी लूँ तो आपका सिलेबस एकदम पहले समय से खत्म हो जाएगा। लेकिन इसकी क्या बोले आपको, गारंटी बोलूँ वारंटी बोलूँ, कुछ समझ नहीं आता। तो यहाँ पे आ जाओ भैया, बीस, दस हजार इंटू में बीस, दो लाख रुपए आगे पैसे। अब आगे क्या कहता है, their share fully paid up, ठीक है, and agree to reduce to बीस। अब बोलता है भैया तेरे शेयर कैपिटल बीस कर देंगे, यानी sir equity share capital account debit to new equity share capital, समझना बातों को, और टू रिकंस्ट्रक्शन। तो सर इक्विटी शेयर कैपिटल थे कितने, सौ के हिसाब से दस लाख थे, क्योंकि मंगवा लिए थे ना दो। दस लाख वाले को मैं बोल रहा हूँ भैया तेरे को दो लाख ही दूंगा बीस के हिसाब से, और आठ लाख हमारा फायदा हो गया। एक बार स्टेटमेंट पढ़ लीजिए, फिर भी कोई समझ में नहीं आ रहा तो फिर मैं क्लियर कर दूं आपको। सर उससे ज्यादा अभी वाले में समझ में आ रहा है इसलिए बोला, ऐसी बात नहीं है। देखो उसमें होता ही क्या है, इसमें जब लाइव में जुड़ते हो ना तो लाइव में पढ़ने का थोड़ा सा ये होता है कि मैं पूछता रहता हूँ, पूछता रहता हूँ आपसे, तो उससे क्या होता है आपको नहीं आता तो आप बोल देते हो, और वहाँ पे रिकॉर्डेड में एक ये हो जाता है कि कोई पूछेगा ही नहीं आपसे, और आप कहीं कमेंट करके अपने डाउट को भी नहीं डाल सकते वहाँ पे रिकॉर्डेड में, आप Whats APP पे ही पूछ सकते हो, तो वो थोड़ा सा रहता है, बाकी समझ में सारा ही आएगा। ये वाला नहीं आया? नहीं आया, चलो कहा ध्यान देना, मैं जिस बच्चों को समझ में नहीं आया एक बार फिर से बता देते हैं। कहते हैं क्वेश्चन क्लियर नहीं है, ओके। ये रहा कंपनी, कंपनी के पास कितने शेयर हैं, कंपनी के पास, समझना मैं सम, समझा के मिटा दूंगा, ध्यान रखना इसको, बाद में वीडियो से देख के आप इसको कर लीजिएगा। दस हजार, और जो शेयर होल्डर है इससे बोला भाई तू सौ ला, लेकिन शेयर होल्डर ने कितने दे रखे थे, अस्सी। अब company now going to the reconstruction, company ने बोला शेयर होल्डर इधर आ, पहले तू अस्सी रुपए लेके आ। शेयर होल्डर हाँ अस्सी रुपए दे रखे हैं इसने, पेड कर रखे हैं। मैंने बोला भाई तू बाकी के पैसे ला, तो ये बीस रुपए दे गया। तो कंपनी के पास इसने बीस रुपए दे दिए हैं, तो कंपनी को कितने दिए इसने, बीस रुपए, दो लाख दे दिए। अब ये ये मामला खत्म। फिर मैंने शेयर होल्डर को बुलाया, बोला अब बता तू तेरे पास कितने शेयर, कितने रुपए पेमेंट किया। बोला भाई मैंने सौ किए हैं। मैंने बोला सौ किए ना, तो अब मान ले तूने बीस ही पे किए, मैं तेरे शेयर को रिड्यूस कर रहा हूँ। अब सौ के बदले तू कितना मान ले कि तूने बीस ही पे किए, तू अपनी वैल्यू को ये समझ ले। तो भाई सौ के बदले बीस मानेगा, तो मैं ये बोलूंगा कि अब जो तेरा इक्विटी शेयर कैपिटल होगा वो फाइनल कैपिटल बता रहा हूं, वो तेरे थे दस लाख मानता हूं, लेकिन रिकंस्ट्रक्शन का तो मामला यही है ना कि तेरे शेयर को कम करेंगे हम, तो तेरे शेयर को मान ले बीस रुपए, तो नए शेयर कितने को हो गए, दो लाख के, जबकि पुराने टाइम पे उसके शेयर कितने थे, दस के थे, आठ दो मंगवाए भी थे, दस के थे, तो दो के शेयर उसको दे रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, इक्विटी शेयर पहले पुराने कैंसिल कर दिया, न्यू वाले दो के दे दिए और रिकंस्ट्रक्शन में आठ लाख रुपए आ गया। वही लाइन कहता है existing equity share holder paid twenty per share in cash, तो कौन से वाले पेड कर रहा है जो नहीं दिए थे, make their share fully paid up, then agree to reduce to twenty each equity share, और वो एग्री भी हो गए कि हमारे शेयर को सौ रुपए के बदले आप बीस रुपए का एक कर दीजिए। समझ में आ गई बात आपको? ये मिटा दे, मिटा देते हैं। बताइए अब कितने बच्चों को डाउट है? हाँ बच्चे कह रहे हैं sir share final call equity share bank equity share वो वाली एंट्री नहीं करेंगे। कर सकते हैं, दो एंट्री भी कर सकते हो, share final call to equity share, equity share to bank to final call कर सकते हो, मैंने इकट्ठा ही कर दिया सर। लेकिन इसॉप रेशो गुडविल वगैरह के रिकॉर्डिंग भी डाले हैं। हाँ इसॉप मैं कराऊंगा, इसॉप की मैं पेपर से पहले अभी हो जाएगा आपका। कुछ पे बच्चों का पेपर कब कब है? जून में भी है ना कुछ बच्चों का पेपर इसका, तीस जून में। हाँ क्लियर है, अमन ने कह दिया क्लियर है तो समझो क्लियर है। चलो आगे देखते हैं। कहता है दस percent preference share were reduce by forty, कहता है प्रेफरेंस शेयर को रिड्यूस बाय यानी चालीस से कम कर दो, however face value remain unchange, कहता है फेस वैल्यू नहीं बदलेंगे। इसका मतलब समझो, मैंने बोला भाई यहां पे क्या हुआ, फेस वैल्यू ही रिड्यूस हो गया है। उसमें कह, कहने का मतलब क्या है कि भाई तेरे शेयर्स कितने दे रखे थे तूने सौ, तू मान ले तूने कितने दे दिए अब साठ, और तेरा फेस वैल्यू कितना है सौ ही रहेगा। इसका मतलब हम तेरे से अब बाद में चालीस मांग सकते हैं। समझ में आ रही है बात? मैंने बोला भाई देख तेरे तूने कितने रुपए दिए मुझे, सौ रुपए दे दिए। मैंने बोला अब इसको तू सौ मत मान, तू मान साठ ही दिए, चालीस कम कर दे तो मान कितने दिए, साठ दिए। अब साठ दे दिए, अब फिर मैं दोबारा पूछता हूं तुमने कितने दिए, तो अब आपको बोलना है साठ दिए। मैं बोला साठ दिए, चालीस और ला। समझ में आई बात आपको? तो वो चालीस बाद में मांग सकता है, शायद कहीं ना कहीं मांग भी लेगा, तो इसलिए ये पार्टली पेड अप के अंदर काउंट आ जाएगा। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे, मैं करूंगा पहले तो फायदा हो गया हमारे यहाँ पे, तो कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर हमारा, ten percent preference share capital account debit to reconstruction डाल देंगे। और ये बातें जो मैं कह रहा हूं fully paid up partly paid up, जब बैलेंस शीट बनाते तो लिखते हैं ना वहां पे, तो वहां पे लिखोगे at the rate hundred each paid up sixty, ठीक है ना, वहां के लिए काम आएगा ये। हाँ तो ये हमारे पास पांच हजार थे ना, तो पांच हजार इंटू में चालीस का फायदा हो गया, चालीस से ही कम किया ना, उसके पास रह साठ जाएंगे, ठीक है, तो दो लाख का फायदा ही फायदा। रिकंस्ट्रक्शन में बहुत फायदा होता है।
चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है। The claim 13% debenture holder with outstanding interest, समझिएगा बात, विद आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट मतलब जितना था। अब डिबेंचर होल्डर का क्लेम की अगर हम बात करें ना, तो भैया डिबेंचर होल्डर कितने, 13%, 4 लाख तो भाई तेरे ये थे और तेरा बावन हजार रुपए इंटरेस्ट था, तो यानी डिबेंचर होल्डर का क्लेम बनता है 4,52,000। ये कहने का मतलब है उस लाइन का। तो कहता है the 13% debenture along with outstanding interest was settled by issue 4014% debenture. मैंने बोला भाई 4,52,000 का था, अब मैं तेरे को नया डिबेंचर देने वाला हूं, तो सबसे पहले मैं 13% डिबेंचर खत्म कर दूं, 13% ही था ना भाई, 13% डिबेंचर खत्म करो इसको सर। 13% डिबेंचर कितने रुपए का था, 4 लाख का ही था ना, 4 लाख का था। बोला इंटरेस्ट भी खत्म करो सर, मैंने ये लो जी इंटरेस्ट भी खत्म कर दिया। आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कितने का था, 52,000 का। मैंने वो, उसने बोला कि नए डिबेंचर देंगे, मैंने कितने वाला, बोला 14% वाला। मैंने ले लो नए नए डिबेंचर 14, कितने लोगे सर, 4 लाख देंगे। तो ओहो फायदा हो गया, कितने का फायदा हो गया, टू रिकंस्ट्रक्शन। कितने का फायदा, रिकंस्ट्रक्शन, रिकंस्ट्रक्शन कितने का फायदा, 52,000। इस एंट्री का मतलब ये है, इस लाइन का मतलब ये है, सिर्फ इंटरेस्ट का, क्योंकि 4 के बदले उसे 4 तो मिल ही गए ना, सिर्फ वो अपने राइट छोड़ने को तैयार हुआ, सेटल करने को तैयार हुआ, बदले भाई तेरे को 4 का सामान दे ही दिया और तेरा क्लेम ही चार बावन बनता था, तो बावन ही कमाए मैंने। सेम 13% के साथ क्या हुआ, कहता है कि भैया तेरा क्लेम जो था इंटरेस्ट के साथ मैं तेरे को 4200 डिबेंचर दे दूंगा 12.5% वाला। यहाँ कुछ ज्यादा फायदा हुआ ही नहीं हुआ, देख लेते हैं। तो मैं कर दूंगा सबसे पहले कौन से वाला, सेकंड डिबेंचर कौन सा था, 12%, तो मैं करूंगा 12% डिबेंचर, that is कितने का, 4 लाख। इसके ऊपर आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट 48,000। अब मैं तेरे को नए डिबेंचर देने वाला हूं टू 12.5% डिबेंचर, और कितने दे रहा हूं मैं, 4200 इंटू में 100, 4,20,000। तो यहां फायदा कितने का हुआ, 28 का। ठीक है सर, डर, डर लग रहा है इस एग्जाम से। <laughs> इतना अभी नहीं डरना, प्रैक्टिस करोगे ना सब हो जाएगा। अब देखो एसेट्स पे आगे कितने छोटी छोटी एंट्री है, डरने की कोई बात नहीं है। The assets were revalued under, बोलता है कि भैया लैंड एंड बिल्डिंग 5 का हो गया, तो भैया पहले पता करो लैंड एंड बिल्डिंग क्या था, तब फैसला लोगे क्या हुआ है। तो लैंड एंड बिल्डिंग पहले क्या था, कितने का था? तीन लाख का लैंड एंड बिल्डिंग था। पहले लैंड एंड बिल्डिंग तीन लाख का था तो मैं लैंड एंड बिल्डिंग बढ़ गया। ओके, अलग अलग है। लैंड तीन लाख का था तो लो लैंड तीन लाख का था तो लैंड मैंने कर दिया अकाउंट। पाँच का हो चुका है, यहाँ कहता है पाँच का हो गया लैंड तो दो लाख का बढ़ गया, बढ़ गया तो एसेट्स डेबिट कर दिया। बिल्डिंग चार का, पहले कितने का था? सात का, तो जो घट गया उसको देख लेते हैं, जो घट गया उसको देख लेते हैं। कितने का लॉस? लॉस नहीं, यहाँ पे नहीं, पहले यहाँ पे अलग अलग कर लो, मिक्स नहीं करना, ठीक है ना। टू रिकंस्ट्रक्शन कितने का फायदा? दो लाख। अब इस पेज को आगे ले जाते हैं। चलो जी, ये सारा मिटा दे, ये पीछे से कंटिन्यू एंट्री आएगी तो बढ़िया रहेगा, आपको समझ में आ जाएगा, मैं मिक्स नहीं कर रहा, ठीक है ना। अब आगे बात करता है सर, ये चार लाख की बिल्डिंग हो गई, जबकि पहले बिल्डिंग कितने की थी? सात की थी, तो अब नुकसान हो गया तो रिकंस्ट्रक्शन टू बिल्डिंग कितने का? तीन लाख। चलो जी आ जाओ। प्लांट एंड मशीनरी ढाई का हो गया, पहले कितने का था चेक करो, यहाँ से चेक कर लो ना। बच्चे बोल रहे हैं सर कहाँ से चेक कर रहे हो आप, तो यहाँ से चेक कर रहे हैं, चार लाख का था तो ढाई का, यहाँ भी नुकसान, रिकंस्ट्रक्शन। और एक साथ भी कर सकते हो जैसे पहले किया था हमने। तो प्लांट एंड मशीनरी कितने का? डेढ़ लाख का। जहाँ भी समझ में नहीं आ जाए वहाँ पे बोल देना सर ये एंट्री समझ में नहीं आया। कंप्यूटर एक बीस का, पहले कितना था? दो लाख का, ये भी नुकसान हो गया, तो टू कंप्यूटर लिख ही देता हूँ एक ही साथ, यहाँ अस्सी लिख देते हैं और ऊपर ले जाके मैं लिख देता हूँ दो तीस, ठीक है। यहाँ कितने लिख देता हूँ? दो तीस, इन दोनों को ऐड करके आगे आ जाओ। Fictitious and intangible assets were written off. अब एक बात ध्यान रखिएगा, अच्छा स्टॉक ढाई लाख है, क्या हुआ इसके साथ? इसमें भी लॉस, चलो ये भी स्टॉक यहीं लिख देते हैं।
और इसको आठ कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए एक लाइन ये बोलता है फिक्टिशियस एंड इंटेंजिबल एसेट्स। तो सबसे पहले सर फिक्टिशियस एसेट्स कौन सा होता है? एसेट ये होते हैं प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, ये होता है अंडरराइटर कमीशन, ये होता है आपका प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस। ये सारे ऐसे नाम जो लिखे मैंने खर्चे, ये होते हैं फिक्टिशियस एसेट्स। सवाल में अगर ऐसा बैलेंस शीट में कहीं भी दिखे, क्वेश्चन ये वाली लाइन लिखे या ना लिखे, आपको अपनी मन से जीरो करना है इसको। क्वेश्चन लिखे या ना लिखे, अपनी मर्जी से जीरो करना है। साथ के साथ इंटेंजिबल एसेट्स, यानी जितने भी इंटेंजिबल एसेट्स होता है, क्वेश्चन ने बोला तब तो हम जीरो करते हैं, अगर क्वेश्चन ना भी बोले तब भी जीरो करना है, क्योंकि आप समझो कंपनी के हालात क्या है, बहुत बेकार है, और जब कंपनी के हालात बेकार है तो गुडविल बची होगी क्या कंपनी की? नहीं बची होगी, तो इसको अपने आप ही से जीरो कर दो, ठीक है, ध्यान रखना है। तो जितने भी फिक्टिशियस और इंटेंजिबल एसेट्स होते हैं, अगर क्वेश्चन बोल रहा है तो अच्छी बात है, नहीं बोल रहा तो हम अंडरस्टैंडिंग लेके कर देंगे और नोट भी डाल देंगे कि हमने इनको क्या कर दिया है, जीरो कर दिया है। तो जब इनको जीरो करेंगे तो हमारा नुकसान हो जाएगा। तो हम सिंपल सी बात है, हम रिकंस्ट्रक्शन को डेबिट करेंगे और उसके हिसाब से करते जाएंगे। तो आ जाइए रिकंस्ट्रक्शन डेबिट। अब फिक्टिशियस में देखिए कौन कौन से एसेट्स हो गए। तो एक तो हमारा था यहाँ पे गुडविल वगैरह था क्या? गुडविल दो लाख, बस गुडविल ही है मेरे ख्याल है ना, और प्रॉफिट एंड लॉस भी तो है। हाँ, यहाँ पे फिक्टिशियस एसेट्स में प्रॉफिट एंड लॉस भी लिख लेना। तो एक था हमारा गुडविल और एक जो लॉस था, सर ये लॉस तो था ही नहीं, आप बैलेंस शीट को याद करो जो ये हमने निकाला था, इसको भी जीरो करना है, ठीक है ना, इसको भी करना है। हम्म, पता नहीं कितने हो गए। आ, गुड रिकंस्ट्रक्शन हो गया। गुडविल कितने का है? गुडविल दो का है, इसको इधर कर दिया। गुडविल दो का है और ये पांच का है और ये हो गया टोटल सात लाख, ठीक है। सारी जर्नल एंट्री हमने कर ली है। अब इसके बाद एक जर्नल एंट्री और रह गई है कैपिटल रिजर्व वाली। सारे डेबिट वाले को जोड़ लेंगे और क्रेडिट वाले को जोड़ के हिसाब किताब लगा लेंगे। तो पहले क्रेडिट वाला जोड़ लेते हैं, क्योंकि अकाउंट बनाना नहीं है तो मैं पहले क्रेडिट वाला जोड़ लेता हूँ। पहले यहाँ क्रेडिट हुआ आठ लाख, ये जोड़ लिया मैंने। उसके बाद क्रेडिट हुआ दो लाख, क्रेडिट वाला जोड़ लेते हैं, ठीक है। इसके बाद क्रेडिट हुआ बावन हजार, इसके बाद क्रेडिट हुआ अट्ठाईस हजार, इसके बाद क्रेडिट हुआ दो लाख, अब अगले पेज पे आ जाते हैं। इसके बाद डेबिट हुआ और कोई क्रेडिट वाला नहीं है, सब डेबिट वाला है, तो माइनस तीन लाख, माइनस दो अस्सी, माइनस सात लाख, तो मजे के बाद जीरो आ गया। यहाँ पे क्या आ गया? जीरो। आप जब बनाएंगे रिकंस्ट्रक्शन तो कहीं भी डिफरेंस नहीं निकल रहा, जीरो आ गया। तो वो जो कैपिटल रिजर्व वाली एंट्री है, ऐसा नहीं है कि जीरो की करनी है, कोई एंट्री आपको नहीं करनी पड़ेगी, ध्यान रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन में डिमांडिंग नहीं है तो नहीं बनाना। लेकिन अगर आप अनकंफर्टेबल हो जाते हो कि आप अमाउंट डेबिट क्रेडिट का सही से इक्वल नहीं कर पाते, तो एक रफली कहीं भी रिकंस्ट्रक्शन बना के अपना चल लेना, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सर इंटेंजिबल एसेट्स वो जीरो होगी, बिल्कुल वो भी जीरो होगी, चाहे प्रिलिमिनरी एक्सपेंस हो, चाहे गुडविल हो, चाहे पेटेंट हो, चाहे कॉपीराइट हो, सब कुछ जीरो कर देना है आपको। चलिए अब क्या बनाना है सर, हमें बैलेंस शीट बनाना है। क्या आप मुझे बताइए बैलेंस शीट बना पाओगे? बैलेंस शीट बन जाएगा? जल्दी जल्दी बता दीजिए कमेंट में, बैलेंस शीट बन जाएगा तो मैं नहीं बनाऊंगा। अगर बोलोगे सर नहीं बनेगा हमसे बैलेंस शीट, फिर तो फिर बहुत दिक्कत वाली बात है, क्योंकि इस टाइम पे तो बन जाना चाहिए। सर क्वेश्चन में बोला होता है तभी गुडविल बन जाएगा, बन जाएगा, ठीक है। चलो ये बैलेंस शीट वाला काम होमवर्क में। और आप एक बात को ध्यान रखिएगा, आप इस चैप्टर को सीख रहे हैं, जब आप इस चैप्टर को सीख रहे हैं तो जिस तरीके से आप बोल रहे हैं और ये आप सोच भी रहे हैं यार ये तो बैलेंस शीट बन जाएगा, मन में आपने सोचा चल यार ये तो बना लेंगे बैलेंस शीट, तो बना लीजिएगा आप, जरूर से जरूर बना लेना नोटिंग करते टाइम पे, नहीं तो ये रह जाएगा और रह जाएगा तो रह ही जाएगा। बैलेंस शीट आप इसलिए नहीं बनाने के लिए मैं बोल रहा कि आपको बस एक प्रैक्टिस रहेगा और आपको सारे पॉइंट्स याद रहेंगे अच्छे से, और जितने ज़्यादा आपको अच्छे से याद हो वो चीज़ें आपका क्लियर रहेगा, एग्जाम में उतना फास्ट कर पाओगे आप चीज़ों को। अगर आपको सारे हेडिंग्स याद है ना, फटाफट लाइन खींच के बैलेंस शीट बैलेंस शीट लिखोगे और सारी चीज़ें फटाफट अमाउंट फिल कर दोगे। अगर आप सोचोगे ये था ये था इसके बाद ये था, तब आपको टाइम लगेगा। पेपर अटेम्प्ट तभी आपको जल्दी होता है जब चीज़ें आपके दिमाग के अंदर फिक्स होती है कि ये तो ये चीज़ है, बात खत्म, आपको सोचना नहीं पड़ता। सर इस क्वेश्चन में लॉस फाइंड करने के लिए न्यू वाली बैलेंस शीट बनानी पड़ेगी? नहीं, वो मेमोरेंडम बैलेंस शीट है, वो पुरानी बैलेंस शीट से चल जाएगा, वो वर्किंग नोट है तो पुरानी ही बनाना है आपको। बुक में चेक कर लो कौन सी बनाई है। हाँ हाँ नहीं, वो पूछ रहा है क्या लॉस को फाइंड करने के लिए हमें नई बैलेंस शीट बनानी पड़ेगी, तो जवाब है नहीं सर, वो पुरानी से चल जाएगा। बना रखा होगा ना इसमें, कौन सी बनाई है देखना, पुरानी, उसके ऊपर क्या लिखा है, मेमोरेंडम लिखा है, क्या लिखा है? बिफोर रिकंस्ट्रक्शन लिख दिया हमने, मेमोरेंडम लिख दिया, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट भी बनाया, हाँ चलो वो तो एक्स्ट्रा बना लिया। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल फिर से बता दो, ओके।
सर 28 मई को एग्जाम है, चैप्टर बता दो सीबीसीएस वालों का, अभी बता देते हैं। प्रेफरेंस शेयर का पहले बता दे, प्रेफरेंस शेयर का बच्चा पूछ रहा है सर फिर से बता दो, तो कहता है कि भैया जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर है उसको रिड्यूस कर दो कितने से, चालीस रुपए से। तो हमारे प्रेफरेंस शेयर होल्डर कितने थे, सौ के थे, अब साठ के बच जाएंगे, तो इसका मतलब चालीस से कम हो रहा है तो चालीस का फायदा है। यहाँ पे टू लिखा होता है ना तो इतने का हमारा फायदा हो जाता है, और जब सॉरी बाय लिखा होता है तो इतने से कम होता है फायदा, और टू लिखा होता है तो डिफरेंस अमाउंट से होता है। तो आप एक बार ध्यान देना, मैं पीछे लेके चलता हूँ क्वेश्चन में। यहाँ वाले पॉइंट के अंदर टू लिखा था तो देखो मैंने फायदे में कितना लिखा, आठ लाख नहीं लिखा मैंने, फायदे मैंने में दो लाख फायदे में नहीं लिखा, मैंने फायदे में लिखा आठ लाख, डिफरेंस लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे बाय लिखा है तो बाय में देखो जितना लिखा था उतने से ही फायदे में हो गया, जो लास्ट क्लास में बताया था मैंने। क्लियर है यहाँ तक? corporate अकाउंट्स की थ्योरी भी बता देंगे सर, लास्ट फाइव मार्क्स की थ्योरी होती है, लास्ट ईयर में फाइव मार्क्स की थ्योरी थी। थ्योरी बड़ा कम ही रहता है, अब मैं क्या बताऊं, कभी बहुत सारा थ्योरी आ जाता है और आपको ये बात की हैरानी होगी, कई बार तो तीस नंबर का एमसीक्यू भी आ जाता है इसके अंदर, पच्चीस तीस नंबर का। एक बार तो पेपर में ऑनर्स में पच्चीस तीस नंबर का एमसीक्यू दे दिया था फाइनल अकाउंट के और कैश फ्लो के बना के कि कहाँ कहाँ के आइटम्स जाएंगे इस तरीके से। हाँ जी आ जाते। देखो पेपर सिलेबस du वाले जो बोलते हैं ना कि ये सिलेबस, अब उस सिलेबस से जो मर्जी पूछ लेंगे। अब वो ट्वेल्थ वाले की तरह नहीं बीस क्वेश्चन एमसीक्यू, छठा क्वेश्चन ये होगा, पांचवा, तो वो पहले से प्री डिफाइन नहीं रखते, ये ये कुछ भी उठा के कहीं भी एडजस्टमेंट करके दे देते हैं। क्या पांच क्वेश्चन होंगे कंफर्म है, पांच क्वेश्चन तो पूरा ही कंफर्म है, लेकिन उसमें हो सकता है कि दो क्वेश्चंस आपके एमसीक्यू में डाल दे, क्योंकि एक बार मैंने देखा है पिछले सीबीसीएस के अंदर ऑनर्स वाले के अंदर एमसीक्यू क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन नंबर टू, काफी बड़ा एमसीक्यू क्वेश्चन आ गया था वहां पे, ये मैंने देखा हुआ है खुद, इसलिए मैं बोल रहा हूं मैं आपको, पेपर में आया हुआ है। तो इसलिए सभी बच्चे ना टेन ईयर ले लें, अब टेन ईयर में कंजूसी ना करें। हाँ टेन ईयर के आप आंसर को ना देखें, आप क्वेश्चंस के पैटर्न को तो समझे किस तरीके से पैटर्न हो रहा है। आपको दोनों तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी, एक आपको आसान क्वेश्चन के हिसाब से भी लेके चलना पड़ेगा, एक टफ क्वेश्चन के हिसाब से भी लेके चलना पड़ेगा। दोनों लेके चलोगे तब जाके एग्जाम अटेम्प्ट करोगे। सेमेस्टर वन के अंदर आपने ऑनर्स वाले बच्चों का पता ही है क्या हाल हो गया था एफए में, प्रोग्राम वालों को तो बहुत अच्छा पेपर गया था, बिल्कुल सिंपल आ गया, लेकिन एफए के अंदर आपने देखा था बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड पेपर आ गया, पता नहीं क्या आ रहा है। टेन ईयर बेस्ट प्रैक्टिस के लिए प्रैक्टिस, हाँ बिल्कुल प्रैक्टिस तो कर सकते हो। मैंने कई बार आपको नंबर भी दिया है, मैं फिर से नंबर लिख देता हूँ। बच्चे पूछते हैं सर हम कहाँ से ले टेन ईयर, तो सबसे आसान तरीका होता है आप अपने घर के आसपास जो भी किताब बुक स्टोर है वहां से जाके ले लीजिए, एक सबसे आसान तरीका। दूसरा तरीका ये है, आपको अगर दूर रहते हैं तो मैं फोन नंबर दे देता हूँ, वहां से मंगवा सकते हैं। जैसे मैं फोन नंबर दे दूं, फोन नंबर फोन नंबर फ़ोन नंबर जहाँ से लेंगे वहाँ डिलीवरी चार्ज नहीं लेते हैं, बस डिस्काउंट वगैरह हो जाता है कई बार। आप बोल देंगे कि सर इन्होंने नंबर दिया था seven zero triple one four seven six three zero, seven zero triple one four seven six three zero, ठीक है, ये नंबर है, गिरीश जी का नंबर है। इनसे कांटेक्ट करेंगे 10 से 6 के बीच में और ये आपको प्रोवाइड कर देंगे। जो दिल्ली एनसीआर में रहता है या फिर दिल्ली में नहीं है, आउट ऑफ दिल्ली है, सिर्फ एग्जाम देने दिल्ली में आता है, उन बच्चों के लिए बेनिफिशियल हो जाता है। टेन ईयर बुक किस कंपनी का लेना है? शिवदास का लेना है, क्योंकि अब देखो ना एक ही बच गया मार्केट में, बाकी सारे वेंडर थे ना। आप लोगों ने पता है क्या करा, एक बड़ी अच्छे काम किया आपने। पहले बहुत सारे राइटर के टेन ईयर आया करते थे, अच्छे अच्छे भी बुक्स भी आया करते थे, आप लोगों ने सबको बर्बाद कर दिया पीडीएफ बना बना के, और आने वाले समय में आपको बुक मिलनी बंद हो जाएगी। इसलिए मैं कहता हूँ भाई बुक खरीदो ताकि पब्लिशर अच्छे अच्छे कंटेंट बनाए, अच्छे तरीके से सॉल्यूशन दे, बेहतर तरीके से सॉल्यूशन दे। जब बुक की पीडीएफ बनने लगेगी, सब जगह पीडीएफ चला जाएगा, बच्चा पीडीएफ से ही पढ़ लेगा, तो जो मेहनत लगी है राइटिंग करने में, जिसने क्रिएट किया है, उनको कुछ मुनाफा ही नहीं होगा, तो वो बोलेगा इस काम से क्या फ़ायदा, इसे छोड़ दो। तो इस वजह से बहुत सारी कंपनी बर्बाद हो गई है और बुक्स की दुकान बंद हो चुकी है पब्लिशर। इस बात का ध्यान रखना, वो बहुत ज़्यादा एक डेंजरस है। एक दूसरा ये एस्पेक्ट ना लोगों को समझ नहीं आ रहा, आप तो अभी कर लोगे, जब आपका अगला जो जनरेशन होगा वो किताबों के लिए भटकेगा, सिर्फ सिलेबस मिलेगा उसको, किताब नहीं मिलेगा उसका। इस बात का ध्यान रखना। फिर सीबीसीएस वालों के लिए चैप्टर बता दें। देखिए सीबीसीएस वाले के लिए चैप्टर अगर बताएं तो सबसे पहले अब ये एनईपी वाले भी देख ले, मैंने कितनी बार बोला है, शेयर कैपिटल करिए, आप बाय बैक करिए, आप बोनस करिए जो आपको फटाफट से निपटाना है। इसके बाद आप चौथे नंबर पे रिकंस्ट्रक्शन कर लीजिए, पांचवें नंबर पे आप सीएफएस, सी सीबीसीएस वाले बच्चे सीएफएस को ना छोड़े, उनके अलग यूनिट है सीएफएस। फाइनल अकाउंट और सीएफएस में कोई चॉइस नहीं आता सीबीसीएस वाले बच्चों का। हाँ, फाइनल अकाउंट और सीएफएस में चॉइस आएगा किसमें, एनईपी वाले बच्चों के अंदर आ जाएगा। ठीक है, ये चैप्टर करना है, ये चैप्टर तो पहले करिए आप, इसके बाद की कहानी आगे देखेंगे। इसके बाद अगर आपके पास समय बचता है तो नंबर चार पे, पांच के बाद नंबर छह पे आप प्रेफरेंस शेयर को निपटा दीजिए, जो कि आसान है। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का रिडम्पशन वो कर सकते हैं। तो इसमें और इसके और में पता है क्या बनता है हमारा, डिबेंचर वाला चैप्टर बन जाता है। इन सबको मिला के एक और और में डिबेंचर बन जाता है। हाँ, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर देखो वो मैं बता रहा हूँ कि एग्जाम कैसा भी हो सकता है, बाकी ज्यादा चॉइस इसी तरीके से देखोगे, एक पार्ट दे दिया और दूसरे पार्ट में डिबेंचर को दे रखा है ना। तो आपको क्वेश्चन तो देखो पांच आएंगे, लेकिन हर क्वेश्चन में चॉइस तो मिलेगा ना। होल्डिंग, हाँ बिल्कुल होल्डिंग कंपनी करना है, मैं होल्डिंग पे तो अभी बता ही नहीं रहा, आपको करना ही है होल्डिंग, ऐसा नहीं है कि नहीं करना, होल्डिंग करना है भाई, आपको करना है।